इस वीडियो में गाइस आपको दिखाएंगे एक under rupees 1.4 lakh PC build, एक लाख चालीस हजार रुपए में बड़ा ही कमाल का पीसी हम लोगों ने बनाया। intel की लेटेस्ट थर्टींथ जेन बेस्ड है ये। बात करें सभी कंपोनेंट्स के बारे में, वीडियो एंड तक देखते रहना। इस पीसी को गाइस जो हमारे कस्टमर है उन्होंने अपने जीएसटी फॉर्म पे जो है बिल कराया, तो कस्टमर का नाम तो एग्जैक्टली नहीं पता, बट हाँ मेरे को ये पता है कि इनका जो पीसी शिप होने वाला है वो हो रहा है भाई पंजाब के अंदर। तो 1.4 लाख का पीसी है, पंजाब में हम लोग जो है इसको शिप करेंगे। बाकी आपको भी अगर कोई ऐसी कमाल का PC build करवाना हो, ऑल ओवर india जो है हम लोग डिलीवर करते हैं। स्क्रीन पर आपको नंबर देखने को मिल जाएगा seven zero double one eight zero five double zero one. इस नंबर पर आप लोग जो कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप कर सकते हो, सुबह के 10 बजे से लेकर के शाम के 6 बजे तक, फ्रॉम मंडे टू सैटरडे। बाकी वेबसाइट भी है हमारी जो कि है modxcomputers डॉट कॉम, वहां पर आप जाकर के pre build PC, custom PC कुछ भी बाय कर सकते हैं, अपने हिसाब से पार्ट्स को सिलेक्ट करके डायरेक्टली वहां से भी ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। वेबसाइट का लिंक नीचे मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर। बाकी जो हमारा ऑफलाइन स्टोर है वो है नेहरू प्लेस के अंदर, 205 सेकंड फ्लोर राजा हाउस जो है बिल्डिंग का नाम है नेहरू प्लेस के अंदर। तो जो हमारा स्टोर का जो एड्रेस है वो भी आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर, और साथ ही साथ हमारी गूगल लोकेशन भी आप आ सकते हैं और डायरेक्टली वहां पर भी आकर के अपने PC build करा सकते हैं। अब गाइस फटाफट से बात कर लेते हैं एक लाख चालीस हजार रुपए में हमने क्या-क्या कंपोनेंट्स यहां पर यूज करें हैं। शुरुआत करते गए सबसे पहले Processor से। intel की लेटेस्ट थर्टीन जेन ये PC build है, तो Processor यहां पर इस तरह के intel की तरफ से उनका कोर आई फाइव थर्टीन सिक्स हंड्रेड के बड़ा ही जबरदस्त सीपीयू है। मतलब आपको जो है 14 कोर्स एंड 20 थ्रेड्स की ताकत के साथ में आता है। स्पेशली अगर आपका प्रोडक्टिव लेवल का वर्कलोड है तो भाई मल्टी थ्रेडेड परफॉर्मेंस बड़ी ही जबरदस्त अपने साथ में लेकर के आता है। तो आपको जो है परफॉर्मेंस ओवरऑल काफी जबरदस्त यहां पर देखने को मिल जाती है। और मैं आपको बताता हूं कि जो intel की ट्वेल्थ जेन में जो i7 थे, मतलब i7 की ट्वेल्थ जेन जैसे ट्वेल्व सेवन हंड्रेड हो गया, ट्वेल्व सेवन हंड्रेड एफ वगैरह हो गए, उससे इनफैक्ट ये बेहतर परफॉर्म करता है मल्टी थ्रेडेड परफॉर्मेंस में, मतलब उससे थोड़े ज्यादा स्कोर निकल करके आता है अगर आप सिनेबेंच में देखो तो। और बाकी सिंगल कोर तो है ही इसकी बेटर। तो कुल मिलाकर के मैं ये कह रहा हूं कि सोचो ये आपको लगभग उसी प्राइस पॉइंट के आसपास में देखने को मिल जाता है। ये सीपीयू चाहे थर्टीन सिक्स हंड्रेड के एफ हो या फिर के हो, और आपको जो है एक बेहतर परफॉर्मेंस भी प्रोवाइड करते हैं। तो ये मत देखना कि ये आई फाइव है, बट ये पिछली जनरेशन की i7 से भी बेहतर है, तो बड़ा ही जबरदस्त सीपीयू है। बाकी बात करेंगे यहाँ पर हमारे Motherboard के बारे में। Motherboard जो इसके साथ में पेयर करा है हम लोगों ने, ये आ जाता है MSI की तरफ से उनका MAG B six sixty Tomahawk WiFi D D R four, बड़ा ही जबरदस्त Motherboard गाइस। टॉमहॉक लाइनअप के अंदर आता है MSI के, एंड वाईफाई ब्लूटूथ की फंक्शनैलिटी के साथ में आता है, डी डी आर फोर RAM को यहाँ पर सपोर्ट करता है। और स्पेशली जो इनका वीआरएम सेक्शन रहता है वो यार बहुत ही अच्छा रहता है, जो कि हमारे थर्टीन सिक्स हंड्रेड के Processor को इजीली यहाँ पर ही हैंडल कर सकता है। बात करें यहाँ पर हमारे लिक्विड कूलर के बारे में, अब यहाँ पर जो हम लोगों ने लिक्विड कूलर यूज करा है बड़ा ही कमाल का, बड़ा ही सुंदर ये है एमएसआई की तरफ से, शायद मैं आपको पहली बार दिखा रहा हूं वीडियो के अंदर। यह है एमएसआई का MAG Coreliquid C360, ठीक है। अब इनकी जो है ये नई वाली सीरीज है C360, C240। मैंने C240 तो आपको एक आध बार अपनी वीडियोस के अंदर दिखाया है, बट ये C360 पहले इनका आ नहीं रहा था, अब आने लग गया फिलहाल मार्केट के अंदर। बाकी देख सकते हो, और लुक बड़ा ही जबरदस्त निकल करके आता है। जो स्पेशली इसका जो सीपीयू ब्लॉक है, मतलब ये पूरा ही आपको जो है मतलब ट्रांसलूसेंट टाइप का जो है यहाँ पर मिलता है, जिसमें से कि मतलब आरजीबी ऐसे निकल के बाहर को आती है। बड़ा ही सुंदर सा लगता है इसका सीपीयू ब्लॉक यहाँ पर देखने में। बाकी थ्री सिक्सटी एम का लिक्विड कूलर है, टॉप पर हम लोगों ने जो इसके रेडिएटर को यहाँ पर माउंट करा है एंड अच्छा कूलर है जो कि हमारे 13600K Processor को इजीली यहाँ पर ही हैंडल कर सकता है। बात करते हैं यहाँ पर हमारे Graphics Card के बारे में। Graphics Card यहाँ पर यूज करा गया है गीगाबाइट की तरफ से उनका RTX 3060 Ti and this is gaming OC वाला वर्जन। Gaming OC में जो है आपको ये ट्रिपल फैन मिलता है, जिसमें कि आपको यहाँ पर आरजीबी वगैरह भी देखने को मिल जाती है। ओवरऑल अच्छा लगता है, क्वालिटी वाइज काफी बढ़िया रहता है ये Graphics Card, और हीट सिंक भी जो हमें यहाँ पर काफी अच्छी मिलती है एंड गीगाबाइट जैसे एक अच्छे एंड एक रिलायबल ब्रांड की तरफ से आता है। RAM के बारे में बात करें तो जैसे कि एक लाख चालीस हजार रुपए जो है यहाँ पर स्पेंड हुए हैं, तो उस हिसाब से जो है RAM भी यहाँ पर लगाई गई है इस पीसी के अंदर। तो टोटल जो है थर्टी टू जीबी RAM use करी गई है एंड इसमें आठ आठ जीबी की टोटल चार स्टिक्स, मतलब एक किट में जो है दो स्टिक्स मिलती है, तो दो किट का यहाँ पर यूज करा गया जो कि थर्टी टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक्ड है। ये है एक्सपीजी की डी सिक्सटी जी एंड जब चारों स्लॉट्स यहाँ पर भरते हैं तो जो लुक यहाँ पर निकल करके आता है वो बड़ा ही कमाल का होता है। और मतलब ये जो लुक है ना, मतलब ये जो सीपीयू ब्लॉक के साथ में जो RAM का लुक निकल करके आ रहा है, बड़ा ही कमाल का लग रहा है यहाँ पर देखने में। बात करते हैं यहाँ पर हमारी स्टोरेज के बारे में। स्टोरेज के लिए यहाँ पर जो SSD यूज करी गई है एक्सपीजी की तरफ से उनकी S five five one two GB, पांच सौ बारह जीबी की SSD है। इसमें जाएगी विंडोज नेसेसरी ड्राइवर सॉफ्टवेयर। बाकी अलग से एक्स्ट्रा स्टोरेज के लिए यहाँ पर एक टू टीबी की हार्ड ड्राइव का भी यूज करा गया, तो ढाई टीबी की स्टोरेज जो है इस पीसी में हमें यहाँ पर जो है देखने को मिल जाती है। बात करते हैं यहाँ पर हमारी Power Supply के बारे में। इन सभी कंपोनेंट्स को पावर अप करने के लिए एक 750 वॉट की जो Power Supply वो इनफ रहेगी। तो डीपकूल की तरफ से उनकी P M seven fifty D eighty plus gold certification के साथ में यहाँ पर जो आ जाती है, इस Power Supply का जो है इस PC build में यहाँ पर जो है यूज करा गया है। बात करेंगे इस Cabinet के बारे में। अब बड़ी मतलब one of my favourite cabinet, अगर आपका छह हजार रुपए के आसपास का बजट है तो उस हिसाब से एक बड़ी अच्छी Cabinet लगती है मेरे को। ये है एंटेक की डी एफ सिक्स हंड्रेड फ्लक्स। इसमें ना टोटल आपको चार फैन मिलते हैं, तीन तो फ्रंट में मिलते हैं जो कि आपके ARGB फैन है, Motherboard से सिंक कर सकते हो। बाकी रियर में एक ब्लैक फैन मिलता है, मतलब वो आरजीबी वगैरह नहीं होती, उसको जो है आप चेंज करके आरजीबी अगर लगवाना चाहें तो वो करवा सकते हैं, जैसे कि कस्टमर ने करवाया भी है। ये उन्होंने एक्सपीजी का जो है वेंटो वन ट्वेंटी एम का जो फैन है वो इन्होंने जो है रियर में यहाँ पर जो है लगवाया है। अब ओवरऑल जो लुक है वो फिर काफी बढ़िया लग रहा है। बाकी इस Cabinet में एक अच्छी बात ये भी लगती है कि इसके ना टॉप पर यहाँ पर थ्री सिक्सटी एम का रेडिएटर अगर आप माउंट करना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर हो जाता है। और बाकी अलग से एक एडिशनल फैन यहाँ पर मिलता है जो कि मतलब जीपीयू को कूल करने के लिए होता है, तो ये मतलब हवा सीधा हमारे Graphics Card को देता है, तो थोड़ा सा मतलब टेम्परेचर उसके भी ठीक रहता है। सो गाइस यही था पूरा एक under rupees 1.4 lakh PC build. Exact pricing शायद मैंने आपको बताई नहीं थी, इसकी एग्जैक्ट प्राइसिंग है यानी कि एक लाख सैंतीस हज़ार रुपए में हम लोगों ने इस पूरे पीसी को बिल्ड करा है। बाकी इसकी इंडिविजुअल कंपोनेंट्स की अगर आपको लिंक चेक करनी हो, लेटेस्ट प्राइस चेकआउट करनी हो जब आप इस वीडियो को देख रहे हो, तो लिंक्स आपको जो है सारी नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर। बाकी आपको जो है अगर ऐसी कोई कमाल का पीसी बाय करना हो तो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे तो आपको सभी डिटेल्स मिल जाएगी, हमारे कॉन्टैक्ट नंबर, हमारे ऑफलाइन स्टोर का एड्रेस और बाकी हमारे जो है वेबसाइट के लिंक, सब कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मिलेंगे एक और वीडियो के अंदर एक और नए कमाल के pc build के साथ में, तब तक के लिए यार थैंक्स फॉर वॉचिंग।